Hi friends, welcome to UPSC and PSC corridor and this is Nitesh Sharma. As you all know कि लास्ट लेक्चर में हमने आपका कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी पढ़ी थी, वहाँ पे एक मेंस का क्वेश्चन देखा था और एक प्रीलिम्स का भी क्वेश्चन देखा था, वो सॉल्व किए थे। और मेंस का क्वेश्चन आपको लिख के भेजना है, अगर आप लिखना है आपको तो आप लिख के मुझे टेलीग्राम पे भेजिए, मैं आपको उसे इवेल्युएट करके आपको फीडबैक प्रॉपरली दूंगा। तो चलिए अब हम हमने कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट कर लिया था जो कि एल्फ्रेड वेगनर ने दिया था। अब हम करेंगे कन्वेक्शन करंट थ्योरी। ये कन्वेक्शन जो करंट थ्योरी है आपकी आर्थर होम्स ने 1930 में दी थी और उन्होंने कहा था कि हाँ भाई पॉसिबिलिटी है कन्वेक्शन करंट्स होने की इन मेंटल, और वैसा ही हुआ। और जो कन्वेक्शन करंट्स हैं ये आपके जनरेट होते हैं due to radioactive elements. अभी आपके रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स जैसे आपके थोरियम होता है, यूरेनियम होता है, प्लूटोनियम होता है, ये सारे आपके अर्थ में पाए जाते हैं और इन रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स की वजह से आपके अर्थ में थर्मल डिफरेंसेस आ जाते हैं। उन थर्मल डिफरेंसेस की वजह से मेंटल में क्या होता है, आपका कन्वेक्शन करंट्स बनते हैं। इंटेंस हीट जनरेट होती है इन रेडियो एक्टिव सब्सटेंस से। ये देखिए मेंटल में पाए जाते हैं वाले सब्सटेंस आपके अर्थ के इंटीरियर में 100 से two nine twenty nine hundred kilometre तक आपकी मेंटल एक्सीड करती है, एक्सटेंड करती है आपकी अर्थ के इनसाइड में। और जब ये आपकी इतने इंटेंस हो जाती है, जो हीट जनरेट होती है, तो वो क्या होता है उसका जब मोल्टन हो जाता है आपका मेंटल में क्या होता है, मोल्टन होते हैं ना आपके सेमी मोल्टन जो रॉक्स होते हैं, तो वो they seek a path to escape and gives rise to the formation of convection currents. इतनी आसानी से तो वो एस्केप नहीं कर पाते क्योंकि आपको पता है ऊपर लिथोस्फेरिक प्लेट्स होती हैं, तो उन लिथोस्फेरिक प्लेट्स के अकॉर्डिंग वो क्या होता है, जब वो अपना पाथ सीक कर रहे होते हैं एस्केप करने के लिए, तो वो राइज करते हैं, नीचे से ऊपर आते हैं और जब वो पहुंचते हैं आपका लिथोस्फेरिक प्लेट के पास तक, तब फॉर्म हो जाते हैं आपके कन्वेक्शन करंट्स में, जिसकी वजह से आपकी लिथोस्फेरिक प्लेट्स मूवमेंट करती हैं और आपकी बाउंड्रीज बनती हैं लिथोस्फेरिक प्लेट्स की, जैसे कि कन्वर्जेंट बाउंड्री, डाइवर्जेंट बाउंड्री और आपकी ट्रांसफॉर्म बाउंड्री। ये सब मैं आपको बता चुका हूं फ्रेंड्स। उसके बाद यहां देखिए जो आपका राइजिंग लिम्ब होता है आपके इन कन्वेक्शन करंट्स का, वो जहां पे मीट करता है वहां पे आपकी ओशनिक रिजेस बनती हैं। जो आपका फॉलिंग लिम्ब होता है इन करंट्स का, जहां पे मीट करता है वो आपका लिथोस्फेरिक प्लेट से, वहां पे आपकी ट्रेंचेस बनती हैं। चलिए आपको फिगर के अकॉर्डिंग मैं आपको फिगर के थ्रू बहुत अच्छे से समझाता हूं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये आपका कन्वेक्शन करंट ये है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे आपके रेडियो एक्टिविटी, रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस होंगे, उनकी वजह से आपका जो थर्मल हीट जनरेट होगी और उस ये हीट जब जनरेट होगी बहुत ज्यादा हीट हो जाएंगे, इंटेंसी, इंटेंसिटी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी हीट की, हीट बहुत ज्यादा हो जाएगी। तो यहाँ पे जो molten material, semi molten material होता है, ये आपका एस्केप करने की, यानी कि ऊपर की तरफ राइज करता है और एस्केप करने की कोशिश करता है। उस एस्केप करने की कोशिश में क्या होता है, ये आपका पूरा देखिए एक पूरा आपको सर्कुलर यहाँ पे दिख रहा है, इनको बोलते हैं कन्वेक्टिव करंट्स और ये कन्वेक्टिव करंट फॉर्म हो जाते हैं। और इन्हीं कन्वेक्टिव करंट्स के ऊपर जो आपको ग्रे कलर की यहाँ पे दिख रही है, ग्रे कलर की आपकी लिथोस्फेरिक प्लेट है जो कि आपकी मूव करती है।
ठीक है, और वो मूव किसकी वजह से करती है? इन कन्वेक्टिव करंट्स के अकॉर्डिंग। देखिए यहाँ पे आपका राइज हो रहा है और ये इधर की तरफ चला जाता है, ठीक है, ऐसे ही यहाँ पे राइज हो रहा है और ये इधर की तरफ चला जाता है। तो ये दो कन्वेक्शन करंट्स की हेल्प से, और बहुत सारे कन्वेक्शन करंट्स होते हैं जो कि आपके मेंटल में फॉर्म होते हैं, उनकी वजह से आपकी लिथोस्फेरिक प्लेट्स आपकी क्या होगी, यहाँ देखिए जैसे यहाँ पे कन्वेक्शन करंट इधर चला गया, एक इनमें से कन्वेक्शन करंट आपका दूसरी डायरेक्शन में चला गया, यानी कि ये डाइवर्ज कर रहा है, डाइवर्जिंग लिंक्स हैं। तो यहाँ पे भी क्या होगा, आपका डाइवर्जेंट बाउंड्री बनेगी, और जो थोड़ा बहुत यहाँ से आपका मोल्टन मैग्मा यहाँ से ऊपर एस्केप कर जाएगा आपका लिथोस्फेरिक प्लेट से, तो यहाँ पे क्या बना देगा वो, यहाँ पे बना देगा आपका रिज। और ये रिज क्या होगी, इसको बोलते हैं मिड ओशनिक रिज। और जो आपकी प्लेट्स हैं वो आपकी अपोजिट डायरेक्शन से मूव करेंगी, यानी कि डाइवर्ज कहेंगी, और हम इनको कहेंगे डाइवर्जेंट बाउंड्री। अब जहाँ पे आपकी कन्वर्ज करती है, देखिए यहाँ पे फॉलिंग लिम्ब है आपका, ठीक है, फॉलिंग लिम्ब मैंने बताया था ना, ये आपका ये क्या है, ये दोनों आपके फॉलिंग लिम्ब है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो आपकी हैवियर जो आपकी प्लेट होती है, हैवियर लिथोस्फेरिक प्लेट होती है, वो आपका नीचे चली जाती है, सबडक्ट कर जाती है। ये वाली कौन सी आपकी हैवियर लिथोस्फेरिक प्लेट है, और ये वाली आपकी आ, ये क्या है, लाइटर लिथोस्फेरिक प्लेट है। तो जो लाइटर लिथोस्फेरिक प्लेट होती है वो हैवियर प्लेट के ऊपर चली जाती है, और यहाँ पे क्या बनता है आपका फ्रेंड्स, फॉलिंग लिम्स पे, फॉलिंग लिम्स पे बनती है आपकी ट्रेंच। ट्रेंचेस क्या होती हैं, ये देखिए ट्रेंचेस थोड़ा सा आपका वी शेप में होती हैं और ये काफी काफी डीप होती हैं। तो यहाँ पे ऐसी एक ट्रेंच बन जाती है, और ये ट्रेंचेस आपकी जितने आपकी माउंट एवरेस्ट की हाइट है ना, उससे भी ज्यादा ये डीप आपकी ट्रेंचेस होती हैं। तो ये आपको आई होप ये समझ आओगे सारा। ये देखिए यहाँ पे एस्थेनोस्फीयर में होता है, पूरा मेंटल का फिनोमिना है आपका, और ये आपकी लिथोस्फेरिक प्लेट है, इस वजह से आपकी मूव करती है। और फ्रेंड्स पूरा यही कन्वेक्टिव करंट का मैकेनिज्म है, इसी वजह से ये थ्योरी हमने पढ़ी है, क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि जब हम प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी पढ़ेंगे तो वहां पे जो आपकी टेक्टोनिक प्लेट्स यानी कि लिथोस्फेरिक प्लेट्स, कॉन्टिनेंटल और ओशनिक जो प्लेट्स होती हैं वो हमारी मूव करती हैं। वो किसकी हेल्प से मूव करती है, उनको ये कन्वेक्टिव करंट्स, जो कन्वेक्शन करंट्स आपके यहाँ पे बनते हैं मेंटल में, वो ही उनको मूव कराते हैं। उन्हीं की वजह से आपकी जैसे यहाँ पे देखिए डाइवर्जिंग बाउंड्री बनी है, और यहाँ देखिए ये वाला जो पार्ट है आपका कन्वर्ज कर रही है, दोनों प्लेट एक दूसरे की तरफ आ रही है, तो इसको क्या बोलते हैं, इसको हम कन्वर्जेंट बाउंड्रीज बोलते हैं। ये कन्वर्ज कर रही है, ये प्लेट हैवियर प्लेट सबडक्ट कर गई है नीचे की तरफ। तो ये क्या होता है फ्रेंड्स आपका ये, और जो आपकी नीचे प्लेट ये वाली जो नीचे जा रही है, ये जब हॉट मेल्टन मैग्मा से आपका मिलेगी तो ये भी क्या हो जाएगा, ये लिथोस्फेरिक प्लेट ये भी मेल्ट हो जाएगी, दोबारा मैग्मा बन जाएगा, और फिर वो मैग्मा ऊपर की तरफ राइज करने की कोशिश करेगा, कन्वेक्टिव करंट्स बनाएगा और लिथोस्फेरिक प्लेट्स को मूव कराएगा, बाउंड्रीज बनाते हुए कौन कौन सी, डाइवर्जेंट, कन्वर्जेंट और ट्रांसफॉर्म। फ्रेंड्स हमने ट्रेंचेस के बारे में पढ़ा था, तो चलिए यहाँ पे ट्रेंचेस भी देख लेते हैं। ट्रेंचेस कहाँ कहाँ बनती है। देखिए ये आपकी अलूशियन ट्रेंच है, ये आपका पैसिफिक ओशन है, यहाँ देखिए ये मिडल अमेरिकन ट्रेंच है, ये आपकी पेरू चिली ट्रेंच है, पोर्टो रिको ट्रेंच है अटलांटिक ओशन में, ये साउथ सैंडविच ट्रेंच है आपकी। फिर यहाँ पे देखिए कम Kermadec trench, Kermadec Tonga trench, फिर यहाँ पे आपकी जावा ट्रेंच है, मरियाना ट्रेंच। ये फ्रेंड्स जो आपकी मरियाना ट्रेंच है ये और यहाँ पे आपको चैलेंजर डीप दिख रहा है ना, ये मरियाना ट्रेंच आपकी डीपेस्ट ट्रेंच है पूरे वर्ल्ड की, ठीक है। अराउंड 11, ये देखिए यहाँ पे Mariana trench is the deepest place in the earth oceans with depth to 11,022 metres, 11,000 metre यानी कि 11 किलोमीटर, और जो माउंट एवरेस्ट की हाइट है वो भी इससे कम है। याद रखना चैलेंजर डीप आपका डीपेस्ट पॉइंट है और मरियाना ट्रेंच आपकी डीपेस्ट ट्रेंच है। ऐसे ये जापान ट्रेंच, क्यूराइल ट्रेंच, और ये ट्रेंच कहां बनेगी आपकी कन्वर्जेंट बाउंड्रीज पे आपको ट्रेंच देखने के लिए मिलती है, तो याद रखना फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ देखिए मैं आपको ये मरियाना ट्रेंच, ट्रेंच होती कैसी है, एक वी शेप का नैरो वी, नैरो वॉल्स होती हैं, डीप होती है वी शेप का, ये आपकी मरियाना ट्रेंच है। देखिए इसकी हाइट जो है वो, इसका डेप्थ जो है ग्यारह हजार किलोमीटर मतलब ग्यारह हजार मीटर के करीब है, 11 किलोमीटर अराउंड हो जाता है। और जो आपका माउंट एवरेस्ट है उसकी हाइट आपकी 8.8 किलोमीटर है। तो यहाँ देखिए ओशन में ज्यादा डीप प्लेसेस मिलेंगे जितने हमारे पास अर्थ के सरफेस पे माउंटेन्स हैं, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद पढ़ेंगे हम एक नया टॉपिक है जिसको हम बोलते हैं पैलियोमैग्नेटिज्म। पैलियोमैग्नेटिज्म पहली बात तो होता क्या है, it's the study of record. ये स्टडी किसकी स्टडी होती है, record of earth's magnetic field. देखिए अर्थ के, आपको पता है अर्थ की एक मैग्नेटिक फील्ड होती है, अर्थ के अंदर रॉक्स हैं, वो अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड को एक्वायर कर लेते हैं, ठीक है। और जो रिकॉर्ड मिलेगा आपको अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड्स का, हम उन्हीं रॉक्स के थ्रू, जो रॉक्स अपने अंदर मैग्नेटिक फील्ड स्टोर कर लेते हैं, उन्हीं रॉक्स के थ्रू अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड स्टडी करते हैं। With the help of magnetic with the help of magnetic field recorded in rock, sediments और आर्कियोलॉजिकल मटेरियल्स। अब हमारे पास बेसॉल्टिक रॉक्स जिसमें आपका low silica content but iron rich ज्यादा होते हैं वो, that makes up most the ocean floor. और ये जो आपका बेसॉल्ट है ना, जो आपके ओशन का फ्लोर बनाता है, बेसॉल्ट ज्यादा डेंस होता है। ओशनिक जो क्रस्ट होती है, मैंने आपको बताया था कि वो ज्यादा डेंस होती है आपकी कॉन्टिनेंटल क्रस्ट से, 3.0 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब उसकी डेंसिटी होती है फ्रेंड्स। तो और ये आपके बेसेल्टिक, बेसॉल्टिक जो आपके रॉक्स होते हैं उन्हीं से आपके ओशन का फ्लोर बनता है, ओशनिक क्रस्ट बनती है, और ये आपका कंटेन करते हैं मैग्नेटिक मटेरियल्स। और जब ये मैग्नेटिक मटेरियल करते हैं and as the rock is solidifying, और जब ये बेसॉल्ट आपका नीचे से मैग्मा ऊपर आता है, बेसॉल्ट रॉक्स होते हैं, जब ये सॉलिडिफाई करते हैं, और जब ये रॉक्स आपका क्या होता है, देखिए सिंपल सी बात है, आपका बेसॉल्ट है, मैग्मा आपका ऊपर आएगा, ओशन जो ओशन का जो फ्लोर होता है वो भी हम पढ़ेंगे ओशन फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी में। ओशन का जो फ्लोर होता है वो आपका जो मैग्मा मिड ओशनिक रिजेस से आइदर साइड पे जाता है, दोनों साइड पे आ जाता है, तो वो ओशन के फ्लोर को स्प्रेड कराता है। और जब वो मैग्मा आपका दोनों साइड पे जाएगा, स्प्रेड होगा, कूल करेगा, सॉलिडिफाई करेगा, तो इनमें ऑलरेडी आपका हमने पढ़ा है मैग्नेटिक मटेरियल्स होते हैं, तो ये जो मैग्नेटिक मटेरियल्स होते हैं, ये रॉक्स के मिनरल्स होते हैं, ये अलाइन कर लेते हैं अपने आप को in the direction of magnetic field. जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड होती है उसी डायरेक्शन में ये रॉक्स भी अपने आप को अलाइन कर लेते हैं। Paleomagnetic studies of rocks have demonstrated that the orientation of the Earth's magnetic field is frequently alternated, यानी कि कभी ये आपका इसको नॉर्थ में देखने का मिलेगा, कभी आपको मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कभी साउथ में देखने को मिलेगी, ये भी हम देखेंगे अभी। और इसको बोलते हैं हम जियो मैग्नेटिक रिवर्सल। क्या बोलते हैं? जियो मैग्नेटिक रिवर्सल। और ये according to time to time ये आपका चेंज होता रहता है, रिवर्स होता रहता है। Rising magma assumes the polarity of the earth geomagnetic field at the same time. जो अर्थ की जियोमैग्नेटिक फील्ड होती है, जो आपका मैग्मा ऊपर आता है मिड ओशनिक रिज से, वो आपका अर्थ की जियोमैग्नेटिक फील्ड का जो पोलैरिटी होती है वो एज्यूम कर लेता है सॉलिडिफाई होने से पहले ऑन द ओशनिक क्रस्ट। और जब वो सॉलिडिफाई हो जाता है तो वही पोलैरिटी वो रिटेन करके रखता है। As the convectional current pulls the oceanic plates apart, ये कन्वेक्शनल करंट्स होते हैं ओशनिक प्लेट को, मैंने अभी आपको दिखाया डाइवर्जेंट बाउंड्रीज, तो ओशनिक जो प्लेट्स होती हैं वो आ, एक दूसरे से दूर जाती है, डाइवर्ज होती है, पुल अपार्ट होती हैं, पुल अपार्ट करता है जैसे उनको convectional currents. The solidified bands of rocks, और जो आपके बैंड होते हैं आपके सॉलिडिफाई जो रॉक्स होते हैं आपके uh, जो सॉलिडिफाई हो गए हैं, ये आपके दूर जाते जाते हैं, कहां से? जहां से आपका मैग्मा आ रहा है, रिज से। And a new band of rocks takes its place for a few million years later when magnetic field was reversed. जब आपकी मैग्नेटिक फील्ड रिवर्स होती है और नए रॉक्स आते हैं तो उन नए रॉक्स में फिर ये नए रॉक्स कैसे अलाइन हो जाते हैं? नई मैग्नेटिक फील्ड जो कि रिवर्स हो चुकी है उसकी डायरेक्शन में अलाइन हो जाते हैं। इसको हम बोलते हैं मैग्नेटिक स्ट्रिपिंग, जहां पे adjacent rock bands have opposite polarities. ये आपको फिगर से थोड़ा अच्छा समझ में आएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या होता है, देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, नीचे से फर्स्ट वाली फिगर, ये ए वाली फिगर हम सबसे पहले देखेंगे। नीचे से आया मैग्मा, ये जो ब्लैक वाला पूरा आपको सीधा सीधा दिख रहा है, यहाँ से आपका पूरा पूरी रिज है, इसको क्या बोलते हैं, मिड ओशनिक रिज बोलते हैं पूरी। और यहाँ से आपका मैग्मा इधर जाता है आइदर साइड्स पे, magma flows on either side of the ridge, दोनों साइड में जाता है, इधर साइड भी जाएगा और इधर साइड भी जाएगा, उसके लेफ्ट में भी और राइट में भी मैग्मा फ्लो होता है। तो यहाँ पे देखिए पिंक कलर के आपके रॉक्स बन रहे हैं, इनिशियल स्टेज है, यहाँ पे रॉक्स बने, और जो उस टाइम पे अर्थ की अर्थ की जियोमैग्नेटिक पोलैरिटी होगी वो पोलैरिटी ये रॉक्स गेन कर लेंगे और सॉलिडिफाई हो जाएंगे। अब यहाँ देखिए सेकंड फिगर में कुछ टाइम बाद, ये जियोलॉजिकल टाइम स्केल पे काफी टाइम हो गया, मिलियन ऑफ ईयर्स हो गए हैं, दोबारा यहां से अब मैग्मा आपका राइज करता है और जो ये आपके पिंक वाले जो आपके रॉक्स थे वो कहां चले गए, वो आपके यहां आ गए हैं, वो आपके क्या कर गए हैं, मूव कर गए हैं, फर्दर अपार्ट स्प्रेड हो गए हैं, ठीक है। और ये आपके इधर आ गए हैं, और जो नए वाले आपके रॉक्स आए, नए वाला जो मैग्मा आया है वो आपका ऑरेंज कलर का दिख रहा है on the either side of कहां पे, मिड ओशनिक रिज, ठीक है। तो ये आपका ऑरेंज वाला नया मैग्मा आ गया है, और इस टाइम पे जो अर्थ की मैग्नेटिक पोलैरिटी है वो रिवर्स कर गई है जियोमैग्नेटिक पोलैरिटी, और ये ऑरेंज वाले रॉक्स भी आपको उसी पोलैरिटी के मिलेंगे, ठीक है। फिर थर्ड फिगर में देखिए, सी वाली में लास्ट फिगर में आइए, यहाँ पे फिर मैग्मा आपका ऊपर आया है, अर्थ की मैग्नेटिक पोलैरिटी फिर रिवर्स कर गई होगी जियोमैग्नेटिक पोलैरिटी जो है, और यहां से फिर मैग्मा इधर दोनों साइड आपका पोर होता है इस ओशनिक क्रस्ट से।
ठीक है, ये पूरी आपकी यहाँ पे रिज है, पूरी लंबी रिज है, तो यहाँ से मैग्मा जाएगा, नए रॉक्स बनेंगे, नई पोलैरिटी आएगी। और जो आपको यहाँ पे सबसे पहले जो, अ, रिज के पास रॉक्स थे वो अब कहाँ आ गए हैं, वो रॉक्स यहाँ आ गए हैं फ्रेंड्स। कहाँ पे आ गए हैं वो रॉक्स, आपके बिल्कुल दूर चले गए हैं। ऐसे ये इसको बोलते हैं ओशन फ्लोर स्प्रेडिंग, ऐसे ही आपका स्प्रेड होता रहता है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं, इस यहाँ पे देखिए, ये जो आपके कलर वाले नॉर्मल मैग्नेटिक पोलैरिटी के, यानी कि इनकी जो पोलैरिटी है वो नॉर्मल है, और जो आपके व्हाइट वाला आपको यहाँ पे जो रॉक्स दिख रहे हैं इनकी रिवर्स्ड मैग्नेटिक पोलैरिटी है। देखिए इक्विडिस्टेंट होते हैं, यहाँ से जो आपकी पूरे ये जो रिज है उससे इक्विडिस्टेंट होंगे आपकी क्या मैग्नेटिक पोलैरिटी, रॉक के जो बैंड्स मैग्नेटिक पोलैरिटी गेन करते हैं वो इक्विडिस्टेंट होंगे। यहाँ पे भी देख सकते हैं हम, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका फिर राइजिंग मैग्मा ऊपर जा रहा है, ओशनिक रिज है, यहाँ से इधर मैग्मा फ्लो करेगा, इधर मैग्मा फ्लो करेगा। अब ये देखिए आपको सेम यहाँ से इक्वी डिस्टेंस, यहाँ से लेके यहाँ तक जितना डिस्टेंस है उतना यहाँ से लेके यहाँ तक भी डिस्टेंस होगा। तो वहां पे क्या है, नॉर्थ की पोलैरिटी में अलाइन हुआ है मैग्नेटिक फील्ड रॉक्स में, यहाँ पे इस वाले रॉक्स में देखिए ये साउथ में हुआ है, फिर यहाँ पे नॉर्थ में हुआ है, फिर यहाँ पे जब लास्ट वाले रॉक्स है इनमें भी साउथ में हुआ है। और ऐसे जैसे जैसे मैग्मा आपका, आ, अर्थ के ऊपर आता रहता है, आ, और वो सॉलिडिफाई होता रहता है, तो ये जो रॉक्स होते हैं आपके ये मूव करते रहते हैं रिज से दूर। रिज से दूर क्या करते रहते हैं, रिज से दूर मूव करते रहते हैं, और हर बार एक नई polarity according to the time, according to earth's geomagnetic, uh, field, ये आपकी रॉक्स जो हैं नई नई पोलैरिटी, आ, अला-, के अकॉर्डिंग अलाइन हो जाते हैं। देखिए पूरी जो आपकी सी फ्लोर स्प्रेडिंग है ये पूरा उसी के ऊपर बेस्ड है। किसने दी थी, हेनरी, हैरी हेस एंड डिट्स ने ये प्रपोज किया था idea of sea floor spreading का। जब ओशनिक प्लेट्स हमारी डाइवर्ज करती हैं, tensional stress causes features, causes fractures to occur, ठीक है। तो जो हमारे पास टेंशनल स्ट्रेसेस होती है, देखिए दो प्लेट्स होती हैं आपकी, एक प्लेट ये हो गई, एक प्लेट आपकी ये हो गई, तो इसमें टेंशनल स्ट्रेस लगेगी, तो इस टेंशनल स्ट्रेस कैसी होगी, ऐसे होगी। तो इन दोनों को ये क्या कराएगी, डाइवर्ज कराएगी and causes fracture to occur in the lithosphere, और यहां पे आपका फ्रैक्चर हो जाएगा जहां से आपका जो मैग्मा है वो ऊपर आता है। फिर basaltic magma rises from the fractures and cool on the ocean floor to form new sea floor, और दूसरा नया सी फ्लोर बन जाता है नियर मिड ओशनिक रिज। और वहां पे आपको पता है एक मिड ओशनिक रिज बन जाती है, अभी मैंने आपको बताया, वहां से आपका मैग्मा आता है दोनों साइड पे, राइट एंड लेफ्ट में, और वो धीरे धीरे ऐसे ओशन फ्लोर स्प्रेड करने लगता है। Newly formed sea floor oceanic crust then gradually moves away from the ridge, और वो रिज से आपका देखिए जैसे आपकी रिज है तो यहां से आपका ये जो आपकी, आ, जो ओल्ड होती है, ओल्ड वाले जो रॉक्स होते हैं वो आपको रिज से दूर देखने के लिए मिलेंगे, और जो नए वाले अभी जो रिसेंट मैग्मा का इरप्शन हुआ है उससे जो रॉक बनेंगे वो रिज के पास होंगे। फिर मैग्मा का इरप्शन होगा, फिर जो पहले वाले जो रॉक्स थे वो आपके दूर चले जाएंगे, और जो अभी नया मैग्मा का इरप्शन हुआ है वो रिज के पास रहेंगे। तो इसको बोलते हैं सी फ्लोर स्प्रेडिंग।
और ये आपकी ऐसे साइकिल रिपीट होती रहती है। With time older rocks are spread farther away from the spreading zone while younger while younger rocks will be found nearer to the spreading zone, यानी कि near to the mid oceanic ridge. ये है फ्रेंड्स आपकी सी फ्लोर स्प्रेडिंग। आई होप आपको समझ आया होगा। देखिए यहाँ पे सी फ्लोर स्प्रेडिंग का हमने एक डायग्राम लिया है, मैग्मा यहाँ से राइज करता है, ये आपका क्या है, ये आपका पूरा मिड ओशनिक रिज है, स्प्रेडिंग सेंटर है। और यहाँ पे ये आपका क्या है, क्रस्ट, ये जो क्रस्ट है आपकी, यहाँ से आपका पूरा मैग्मा बाहर आता है, इधर की तरफ स्प्रेड हो जाता है, इधर की तरफ स्प्रेड हो जाता है, बार बार इरप्शन होते रहते हैं। और जो आपको यहाँ पे ओशन का फ्लोर दिख रहा है, ये आपके क्या होगा, जैसे जैसे नया मैग्मा का इरप्शन होगा, ये आपके ओल्डर क्रस्ट आपकी दूर चलती चली जाएगी, और इसी तरह से आपका सी फ्लोर बनता है। सी फ्लोर स्प्रेडिंग इसी वजह से इसको बोलते हैं, क्योंकि ओल्डर क्रस्ट आपकी स्प्रेड होती जाती है। सी फ्लोर क्या कर रहा है, स्प्रेड कर रहा है due to eruption of younger magma, due to eruption of newer magma. जब नया मैग्मा इरप्ट होगा तो आपकी जो ओल्डर क्रस्ट है वो आपकी स्प्रेड होती रहेगी। तो this is all about sea floor spreading. चलिए आगे चलते हैं। अच्छा चलिए अब हमें मिड ओशनिक रिजेस का भी देखना है। देखिए सबसे पहले तो एक बात याद रखना, मिड ओशनिक रिजेस आपकी कन्वेक्शन करंट्स की वजह से बनेंगी, और कन्वेक्शन करंट जहां होंगे वहां पे आपकी, अ, डाइवर्जेंट बाउंड्रीज होंगी, यानी कि कोई फ्रैक्चर होगा, टेंशनल स्ट्रेस लगेगी, दोनों प्लेट्स को डाइवर्ज कराएगी, एंड then उस फ्रैक्चर से आपका क्या आएगा, मैग्मा आएगा। वो मैग्मा आपकी क्या बना देगा, मिड ओशनिक रिज बनाएगा, और मिड ओशनिक रिज के दोनों साइड आपका मैग्मा, अ, जाएगा, जहां से फिर वो सी फ्लोर स्प्रेडिंग कराता है। तो यहां जो हम अब देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, ये देखिए सबसे जो इंपॉर्टेंट आपकी मिड ओशनिक रिज है, ये देखिए एस शेप्ड होती है, क्या एस की शेप में है मिड अटलांटिक ओशनिक रिज। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपकी डाइवर्जेंट बाउंड्री होगी। याद रखना जहां जहां ये आपकी मिड ओशनिक रिज मिलती है वहां वहां आपकी डाइवर्जेंट बाउंड्री होगी। ये देखिए इंडियन ओशन में सेंट्रल, अ, इंडियन रिज है, साउथ वेस्ट इंडियन रिज है, ये साउथ ईस्ट इंडियन रिज है, फिर यहाँ पे जुआन डी फूका रिज है, ईस्ट पैसिफिक रिज है और ईस्ट एंटार्क्टिक रिज है। ये सारी हमारे पास जितनी भी मिड ओशनिक रिजेस है वो मैंने आपको बता दी, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे लार्जेस्ट है, वो है आपकी मिड अटलांटिक रिज। अब आते हैं हम एविडेंसेस की बात करेंगे फॉर सी फ्लोर स्प्रेडिंग। देखिए जो रॉक है दोनों साइड पर, rock on either side of the crust of oceanic ridges having equidistant location from the crust, crust के, अ, दोनों साइड में देखेंगे तो रॉक्स को आपकी इक्वल डिस्टेंस मिलेगा, जो रॉक्स जिस टाइम के होंगे वो इक्वल डिस्टेंस पे रहेंगे। Were found to have similarities both in terms of their constituent, उन रॉक्स का जो आपका केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज थी वो भी उनकी सेम थी, इक्विडिस्टेंट थे क्रस्ट से वो सेम थी, उनकी एज भी सेम थी, और जो उनकी मैग्नेटिक ओरिएंटेशन होती है यानी कि जो मैग्नेटिक पोलैरिटी है वो भी सेम है, वो भी सेम होती है। तो इस वजह से पता चला हमें सी फ्लोर स्प्रेड करता है। रॉक्स जो क्लोजर हैं आपके मिड ओशनिक रिजेस के, उनकी नॉर्मल पोलैरिटी होगी और वो यंगेस्ट होंगे, ठीक है। और जो एज है हमारे पास रॉक्स की इंक्रीज करती है जैसे जैसे हम रिज से दूर जाते हैं, as one moves away from the crust, या, यानी कि ridge, mid oceanic ridge. The rocks of oceanic crust जो है वो हमारे two hundred million year old है, एज, एज मच यंगर, बहुत ज्यादा यंग है किससे, जो रॉक्स है हमारे कॉन्टिनेंटल क्रस्ट के, वाइल जो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट के रॉक्स है वो हमारे पास thirty two hundred million years old है।
The deep trenches have deep seated earthquakes occurrence while in the mid oceanic ridges areas quakes foci have shallow depths. देखिए डीप ट्रेंचेस जहां पे कन्वर्जेंट बाउंड्रीज होंगी, जहां ट्रेंचेस होंगी, वहां पे आपको डीप सीटेड अर्थक्वेक मिलेंगे, ज्यादा इंटेंसिटी के अर्थक्वेक मिलेंगे। और जो आपके मिड ओशनिक रिजेस वाले एरियाज होंगे जहां पे, जहां पे अर्थक्वेक्स मिलेंगे मिड ओशनिक रिजेस पे, इनका जो फोकस होगा वो आपका शैलो डेप्थ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। यहां हम देख सकते हैं, देखिए आपका मिड ओशनिक रिज कहां है, ये आपकी मिड ओशनिक रिज है। तो यहां देख पा रहे हैं आप शैलो फोकस अर्थक्वेक, ये देखिए हमने देखा था लास्ट में मिड ओशनिक रिजेस, तो ये प्रूव करता है कि यहां पे ये क्या है, सी फ्लोर आपका स्प्रेड कर रहा है, वायलेंट इरप्शंस नहीं है, कन्वर्जेंट बाउंड्रीज पे आपको वायलेंट इरप्शंस देखने के लिए मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए शैलो वाला आपको बहुत ज्यादा लाइट मिलेगा, लाइट डॉट्स हैं जो भी वो आपकी मिड ओशनिक रिजेस पे हैं। उसके बाद डीप जो अर्थक्वेक जोन्स हैं वो देखिए डीप अर्थक्वेक जोन्स आपके यहाँ बन रहे हैं, ये कहाँ बनेंगे आपके ट्रेंचेस पे, कन्वर्जेंट बाउंड्रीज पे बनेंगे, यहाँ आपकी कन्वर्जेंट बाउंड्रीज हैं, और ये बीच में जो आपका मिड ओशन रिजेस पे है यहाँ पे आपकी डाइवर्जेंट बाउंड्रीज हैं फ्रेंड्स। उसके बाद जो लास्ट थ्योरी हमारे पास बचती है ये है हमारी प्लेट टेक्टोनिक्स। ठीक है, टेक्टोनिक्स मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं पहले ही। प्लेट्स किसको बोलते हैं हम, लिथोस्फेरिक प्लेट्स को हम प्लेट बोलते हैं। ये मैकेंजी एंड पार्कर ने दी थी और ऑल्सो मॉर्गन ने भी आ, दी थी ये 1967 में। लेटेस्ट थ्योरी है, वाइडली एक्सेप्टेबल है, जो हो, जिसके जो हम अभी एक्सेप्ट करते हैं। इसने जो फ्लॉज थे हमारे कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट में उनको दूर किया है, प्रॉपर उसका ड्राइविंग फोर्स बताया, प्रॉपर मैकेनिज्म एक्सप्लेन किया है। और इन्होंने यहाँ पे हमने देखा था कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट में खाली उसने आपका बात किया था कॉन्टिनेंट्स का कि कॉन्टिनेंट ड्रिफ्ट कर रहे हैं, बट यहां पे ओशनिक प्लेट्स और कॉन्टिनेंटल प्लेट्स को दोनों का डिफर किया गया है, दोनों के बारे में बताया गया है। एक टेक्टोनिक प्लेट क्या होती है, टेक्टोनिक प्लेट को हम लिथोस्फेरिक प्लेट भी बोलते हैं, और लिथोस्फेयर आपका क्रस्ट प्लस अपर मेंटल से मिलके बनता है। ये एक मैसिव इरेगुलरली शेप्ड स्लैब होता है सॉलिड रॉक का, which is composed of both continental and oceanic lithosphere. तो यहां पे आपको समझ आया होगा कि कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट और प्लेट टेक्टोनिक्स का कंपैरिजन आता है, तो वहां पे आप लिख सकते हैं कि वहां पे खाली कॉन्टिनेंटल प्लेट्स की बात हो रही थी, बट यहां पे आपका क्या है, यहां पे आपका कॉन्टिनेंटल एंड ओशनिक जो लिथोस्फेयर है वो दोनों एक है, अलग-अलग नहीं है, याद रखना। अब प्लेट में भी कॉल्ड कॉन्टिनेंटल प्लेट, प्लेट को हम कॉन्टिनेंटल प्लेट भी कह सकते हैं या फिर उसको ओशनिक प्लेट भी कहा जाता है। ये किस पे डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है on which of the two occupy larger portion of the plate. कि अगर मान लीजिए ये आपकी कोई प्लेट है, ठीक है, इसमें इतना पोर्शन आ रहा है आपका ओशन वाला और इतना आ रहा है आपका कॉन्टिनेंट का, छोटा पोर्शन है कॉन्टिनेंट का, तो इस प्लेट को हम क्या कहेंगे, ओशनिक प्लेट कहेंगे। ठीक है, force for the plate movement. अब ये जो प्लेट्स कैसे मूव करती हैं फ्रेंड्स, मैंने आपको कन्वेक्टिव करंट थ्योरी अभी बताई थी, और ये जो प्लेट मूव करती हैं उसी के अकॉर्डिंग मूव करती हैं। देखिए convection currents in the mantle, जो आपके कन्वेक्शन करंट्स होते हैं मेंटल में, उनकी वजह से आपकी प्लेट मूव करती है, and those convection currents are generated due to thermal gradients, ये भी मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं। अब हम बात करते हैं रेट ऑफ प्लेट मूवमेंट की। देखिए जो आर्टिक रिज है हमारी, उसकी स्लोएस्ट रेट है, ठीक है, कितना है 2.5 सेंटीमीटर पर ईयर। ईस्ट पैसिफिक जो राइज है साउथ पैसिफिक में, वो ठीक है, उसका फास्टेस्ट रेट है 15 सेंटीमीटर पर ईयर। वो क्या है, 15 सेंटीमीटर मूव कर रही है एक साल में। और जो आर्कटिक वाली प्लेट है हमारे पास वो कितना मूव कर रही है, वो 2.5 सेंटीमीटर मूव कर रही है एक साल में। और ये हमारे प्लेट टेक्टोनिक्स आपको समझ आ गया होगा। चलिए आगे चलते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास कुछ आपकी मेजर प्लेट्स हैं, जैसे कि Antarctica and the surrounding oceanic plates. Major plates कितनी है हमारे पास, 7 है। कभी प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ जाए कि, अ, इनमें से मेजर प्लेट्स चूज करना है तो आप ध्यान रखिएगा कौन कौन सी आपकी मेजर प्लेट्स है, क्योंकि उसमें आपको माइनर प्लेट्स भी दी हो सकती हैं और वो माइनर प्लेट्स को आपको नहीं टच करना है, खाली मेजर प्लेट्स का बताना है। तो अ-, पहली हो गई अंटार्कटिका और उसके जो सराउंडिंग का ओशनिक एरिया है, दूसरी हो गई आपकी नॉर्थ अमेरिकन प्लेट, तीसरी हो गई साउथ अमेरिकन प्लेट, चौथी हो गई Pacific plate, Indo Australia New Zealand plate आपकी पांचवी है, छठी है आपकी African with East Atlantic floor plate, seventh is Eurasian and adjacent oceanic plate. फिर अगर हम मा-, आपकी प्लेट्स की बात करते हैं, चलिए ये देखिए, ये हमने देखी थी पैसिफिक प्लेट देखी थी सबसे पहले। फिर हमने और कौन सी प्लेट देखी थी, इंडियन प्लेट देखी थी। इंडियन प्लेट किसके साथ थी, ऑस्ट्रेलियन प्लेट। ये क्या है आपकी ऑस्ट्रेलियन प्लेट जो कि यहाँ पे आपकी आ रही है। उसके बाद नॉर्थ अमेरिकन प्लेट देखी थी, साउथ अमेरिकन प्लेट देखी थी, ठीक है फ्रेंड्स, यूरेशियन प्लेट देखी थी, ठीक है, और ये यूरेशियन प्लेट यहां तक एक्सटेंड करती है। और कौन सी देखी थी, और ये अंटार्कटिक प्लेट देखी थी। ये भी याद रखना, अंटार्कटिक प्लेट भी आपकी क्या है, इंपॉर्टेंट है। अब ये देखिए आपकी प्लेट की जो बाउंड्रीज है, ये जो आपको ब्लैक वाली लाइंस दिख रही हैं, ये सारी आपकी प्लेट की बाउंड्रीज हैं, ठीक है। और एरोज से आपको समझ आ रहा होगा, देखिए यहाँ पे जो, जो ये वाली एरोज है ये आपकी डाइवर्जिंग एरोज हैं, अपोजिट डायरेक्शन में एरोज हैं एक दूसरे के। तो यहाँ क्या है, ये आपका डाइवर्जेंट बाउंड्रीज है। ये देखिए यहाँ पे आपका क्या है, ये एक दूसरे के सामने है क्या है आपकी एरोज, ठीक है। तो ये क्या है, ये आपकी कन्वर्जेंट बाउंड्रीज हैं। और आपको पता है कन्वर्जेंट बाउंड्रीज पे ट्रेंचेस बनती है और डाइवर्जेंट बाउंड्रीज आपकी मिड ओशनिक रिजेस। यहां देखिए ये आपकी कन्वर्जेंट, ये आपकी कन्वर्जेंट बाउंड्रीज हैं। फिर ये आपकी यहाँ पे देखिए तीसरी टाइप की जो बाउंड्री मैंने आपको बताई, जो ट्रांसफॉर्म बाउंड्री होती है, एक एरो आपको ऐसे दिख रहा है, दूसरा एरो ऐसे दिखता है, तो ये एक दूसरे के पैरेलल ही क्या होता है, इनमें फ्रिक्शन होता है। तो ये क्या है आपकी, तो यहाँ पे आपको कुछ अर्थक्वेक्स देखने के लिए मिलते हैं। ये क्या आपकी ट्रांसफॉर्म बाउंड्री है। उसके बाद देखिए ये आपकी डाइवर्जेंट, यहाँ पे पूरा आपको जो अटलांटिक ओशन में देखने को मिलेगा, मिड ओशनिक रिज पे आपकी डाइवर्जेंट बाउंड्रीज देखने के लिए मिलेंगी। और यहाँ पे भी डाइवर्जेंट है। यहाँ देखिए इंडियन और यूरेशियन प्लेट, ये देखिए ये आपकी इंडियन प्लेट है फ्रेंड्स। इंडियन प्लेट जब आपकी यूरेशियन प्लेट के, इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट के नीचे क्या कर गई, सबसाइड कर गई, सबडक्ट कर गई यूरेशियन प्लेट के नीचे। और इसकी वजह से क्या हुआ, इसकी वजह से आपके यहाँ पे फोल्ड माउंटेन्स बनी, जिनको हम हिमालयाज कहते हैं, हिमालयन फॉर्मेशन। अभी भी इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट के नीचे सबडक्ट कर रही है, मूवमेंट स्लो है, और आपको पता है कि हिमालयाज हमारे अभी भी राइज कर रहे हैं। तो इसी इंडियन प्लेट के सबडक्ट करने की वजह से, किसके नीचे, यूरेशियन प्लेट के नीचे सबडक्ट करने की वजह से हिमालयाज अभी भी राइज कर रहे हैं, और इसलिए हिमालयाज को टेक्टोनिकली एक्टिव भी कहा जाता है।
फिर यहाँ पे हम कुछ माइनर प्लेट्स देख लेते हैं। देखिए माइनर प्लेट्स पहली हमारे पास कोकोज प्लेट, ये आपको याद रखना है, ये पूछ सकते हैं आपके प्रीलिम्स में। ये between Central America and Pacific plate है, पूरा मैप देखिए, अभी मैं आपको दिखाऊंगा अभी। Nazca plate between South America and Pacific plate, Arabian plate आपकी जो सऊदी अरेबिया का लैंडमास है वो है सारी, फिलीपींस प्लेट है एशियाटिक और पैसिफिक प्लेट के बीच में, Caroline plate between Philippines and Indian plate है, ये फुजी प्लेट जो है आपकी north east of Australia, Turkish plate है, एशियन प्लेट है मेडिटेरेनियन रीजन में, कैरेबियन प्लेट है, जुआन डी फूका प्लेट है पैसिफिक और नॉर्थ अमेरिकन प्लेट्स के बीच में, एंड देन ईरानियन प्लेट्स है, और भी बहुत छोटी छोटी प्लेट्स हैं। यहाँ पे देखिए इस फिगर में आपको बहुत सारी छोटी छोटी प्लेट्स देखने के लिए मिलेंगी। ये देखिए नज़का प्लेट है। अब इसकी लोकेशन आप याद रखिएगा, देखिए साउथ अमेरिकन प्लेट और पैसिफिक प्लेट के बीच में है। किससे? South American plate, Pacific plate and Antarctic plate को भी टच करती है। ये हमारे पास कोकोज प्लेट है, देखिए ब्लू वाला जो एरिया ये कोकोज प्लेट है, और ये कहां कहां से टच कर रही है आपको फ्रेंड्स, आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये फिलिपिनो प्लेट है हमारे पास, यहाँ पे बहुत सारी छोटी छोटी प्लेट। देखिए ये अरेबियन प्लेट, अरेबियन प्लेट देख पा रहे हैं आप, ये वाली जो है ये आपकी अरेबियन प्लेट है छोटी वाली। उसके बाद ये आपकी स्कॉशिया प्लेट है, तो ये ये आपकी कैरेबियन प्लेट है, ये आपकी जुआन डी फूका प्लेट है। तो ऐसे आपकी बहुत सारी छोटी छोटी प्लेट्स हैं, इनका याद रखना है, लोकेशन याद रखना है। मैप में एक बार देखिएगा ध्यान से, आपको याद हो जाएगा। पूरा मैप एक बार स्टडी कर लीजिए वर्ल्ड मैप, तो आपके लिए बहुत आसानी रहेगी। फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम देखते हैं, एनसीईआरटी से मैंने फिगर उठाया है, तो यहाँ पे आपके डाइवर्जेंट बाउंड्री स्ट्रेट लाइन है, कन्वर्जेंट बाउंड्रीज में आपका ये है, ट्रांसफॉर्म बाउंड्री आपकी बिल्कुल सीधी है। ये देखिए ट्रांसफॉर्म बाउंड्री आपको यहां देखने के लिए मिलती है, सैन एंड्रियास फॉल्ट है यहाँ पे, ठीक है। अब ये देखिए ईस्ट पैसिफिक राइज जो है वो यहां से पूरा आपका कौन सी बाउंड्री है ये ये फ्रेंड्स ये वाली बाउंड्री बताइए मुझे, ये पूरी आपकी डाइवर्जेंट बाउंड्री होगी। कौन सी बाउंड्री है? डाइवर्जेंट बाउंड्री। यहाँ पे क्या है, मिड ओशनिक रिजेस मिलती हैं। ये देखिए पूरा mid Atlantic ridge, mid oceanic ridge पढ़ा था ना हमने, अटलांटिक मिड ओशनिक रिज, तो ये पूरा यहां से यहां तक आपका क्या है, ये पूरा आपका, और ये कहां से एक्सटेंड करती है, बिल्कुल आप अंदर जाती है इंडियन ओशन की तरफ। ये क्या है आपकी, ये है आपकी डाइवर्जेंट बाउंड्री। ये देखिए पूरा यहाँ पे जो आपके ट्रायंगुलर दिख रहा है, ये पूरा आपका यहाँ पे कन्वर्जेंट बाउंड्री है। अब डाइवर्जेंट जो बाउंड्री है ये आपकी किसकी है, तो डाइवर्जेंट बाउंड्री आपको कहां मिल रही है, अटलांटिक ओशन में। तो ये इधर जाएगा और ये इधर जाएगा, तो अटलांटिक जो अटलांटिक ओशन का जो फ्लोर है वो क्या करेगा आपका, वो आपका स्प्रेड करेगा, वो इंक्रीज कर रहा है, अटलांटिक ओशन का साइज बढ़ रहा है इस डाइवर्जेंट बाउंड्री की वजह से। और कन्वर्जेंट बाउंड्री जहां होगी तो वहां क्या होगा, आपका साइज कम हो रहा है। देखिए जैसे यहां पे कन्वर्जेंट है, ये आपका कन्वर्जेंट है, तो इस एरिया का साइज आपका क्या हो रहा है, वो आपका कम हो रहा है फ्रेंड्स। याद रखना Cocos plate, Nazca plate, Caroline plate, Filipino या फिलीपींस प्लेट, यहाँ पे आपके जावा ट्रेंच है। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं। ये देखिए आपकी अरेबियन प्लेट, कैरेबियन प्लेट, ये आपसे एग्जाम में पूछ ली जाती है, तो इन्हें आप याद रखना। ये आपकी Scotia plate, this is your major plate, Antarctic plate. सात मेजर प्लेट है, ग्यारह माइनर है और थोड़ी बहुत और माइनर प्लेट भी हो सकती है। चलिए अगर हम सिग्निफिकेंस की बात करते हैं आपके प्लेट टेक्टोनिक्स की, तो जितने भी हमारे पास मेजर लैंडफॉर्म है are formed due to plate tectonics. देखिए प्लेट्स मूव करती हैं, तीन तरह की बाउंड्रीज बनाती है, convergent boundary, divergent boundary. Divergent boundary पे आपका मिड ओशनिक रिजेस बनता है, चाहे वो ओशन फ्लोर के ऊपर होता है, ओशन के अंदर है, हमें दिखता नहीं है, लेकिन मिड ओशनिक रिजेस है ना, सबसे लार्जेस्ट भी है और सबसे हाइट में भी सबसे ज्यादा है। इतना हमारे पास अर्थ के सरफेस पे माउंटेन्स भी नहीं है। तो ये लैंडफॉर्म्स जो बनती है, अब ये मिड ओशनिक रिजेस बनी या आपकी प्लेट टेक्टोनिक्स की वजह से ही बनी, किसकी वजह से? डाइवर्जेंट बाउंड्रीज की वजह से, जहां पे वो डाइवर्ज कर रही हैं प्लेट्स। उसके बाद जो हमारे पास फोल्ड माउंटेन्स बनती है, हिमालयाज बने, एल्प्स बने, तो ये कैसे बने आपके? ये फोल्ड माउंटेन्स है आपकी, ये बने आपके कन्वर्जेंट बाउंड्रीज की वजह से। हिमालयाज जो बने फ्रेंड्स आपके, हिमालयाज कैसे बने हैं? जो हिमालयाज जो इंडियन, इंडियन प्लेट है, इंडियन प्लेट आपकी यूरेशियन प्लेट के नीचे सबडक्ट कर गई है और यूरेशियन प्लेट आपका क्या हो गया है? फोल्ड हो गई है, और वो उसकी वजह से हिमालयाज बने हैं आपके। इंडियन प्लेट अभी भी यूरेशियन प्लेट के नीचे सबडक्ट कर रही है, पर ईयर कुछ उसका, अ, अ, रेट है, अ, प्लेट का मूव, अ, प्लेट की जो मूवमेंट है, इसी वजह से हिमालयाज अभी भी राइज कर रहे हैं और टेक्टोनिकली एक्टिव भी हैं। फिर new minerals are thrown up, uh, from the core with the magmatic eruption, जहां पे आपका वोल्केनिक मैग्मेटिक इरप्शंस होते हैं वहां से आपके न्यू मिनरल्स आते हैं। और कई बार आपने देखा होगा कि हमें मिड ओशनिक एरियाज में आपके क्या मिलते हैं, बहुत सारे, अ, रेयर अर्थ मेटल्स मिलते हैं, ठीक है। तो वहां पे भी अभी वहां पे इतना एक्सप्लोरेशन हुआ नहीं है इतने, अ, डीप ओशंस में, बट ठीक है अनक्लॉज है, उसके लिए कुछ रूल्स बनाए हुए हैं यूनाइटेड नेशंस ने। इंडिया के पास भी कुछ एक्सप्लोरेशन है, लेकिन इन, अ, एक्सप्लोरेशन के राइट्स हैं कुछ ओशन में, ठीक है, बट इंडिया के पास अभी उतनी टेक्नोलॉजी नहीं है कि उन, अ, मिनरल्स को, उन मेटल्स को इंडिया आपका एक्सप्लोर कर पाए। उनको बोलते हैं मेटेलिक नॉड्यूल्स, ठीक है, मेटेलिक नॉड्यूल्स होते हैं वो, उनको अभी एक्सप्लोर कुछ कंट्रीज कर रही हैं एक्सप्लोर, बट अभी इतना सक्सेसफुल कोई भी नहीं हुआ है। Economically valuable minerals like copper and uranium are found near the plate boundaries. अब ये प्लेट बाउंड्रीज के अंदर क्यों मिलते हैं? क्योंकि आप, मैंने आपको बताया था यूरेनियम आपका रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, ये आपका रेडियो एक्टिव एलिमेंट आपका मेंटल में पाया जाता है, और जब यहाँ पे इन रेडियो एक्टिव डिफरेंसेस की, हीट के डिफरेंस, थर्मल, अ, डिफरेंसेस की वजह से जब भी आपका मेल्ट हो जाता है और ऊपर आता है, तो जहां से ये ऊपर आएगा, देखिए प्लेट बाउंड्रीज के पास से ही तो ऊपर आएगा, जहां पे उनको फ्रैक्चर मिलेगा, कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट बाउंड्रीज, तो वहां पे आपको कौन से कौन से, अ, काफी सारे आपको मिनरल्स लाइक कॉपर और यूरेनियम भी देखने के लिए मिलते हैं। From present knowledge of crustal plate movement, जो शेप है हमारे पास लैंड मासेस की, वो हम फ्यूचर में भी प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि हाँ जी, अब देखिए जैसे हमारे पास इंडियन प्लेट मूव कर रही है आपकी यूरेशियन प्लेट के नीचे, तो हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि हिमालयाज पर ईयर कितनी हाइट बढ़ेगी हिमालयाज की, दस साल में हिमालयाज की कितनी हाइट बढ़ेगी, कैसे अर्थक्वेक्स आ सकते हैं, टेक्टोनिकली एक्टिव है, तो क्या क्या होगा वो सब हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं। For instance if the present trend continues, अभी जैसा ट्रेंड चल रहा है ऐसा कंटिन्यू होता रहा तो नॉर्थ एंड साउथ अमेरिका एक टाइम पे, लेकिन ये टाइम आप इमेजिन नहीं कर सकते कितना होगा, एक टाइम पे नॉर्थ और साउथ अमेरिका सेपरेट हो जाएंगे क्योंकि डाइवर्जेंट बाउंड्रीज है वहां पे। A piece of land will separate from the east coast of Africa and Australia आपका एशिया के क्लोजर आ जाएगा, क्योंकि जो इंडो ऑस्ट्रल प्लेट है वो यूरेशियन के, यूरेशिया के नीचे आ, आपका सबडक्ट कर रही है। ऐसी बहुत टाइम तक चलता रहा ना तो ऑस्ट्रेलिया एक टाइम पे क्या होगा, जब कॉन्टिनेंटल हम ड्रिफ्ट पड़ रहे थे, एक साथ थी पहले, एक सारी थी, इस कहाँ पे डरबन सेंटर था, साउथ पोल के पास थी सारी, एक पेंजिया था, एक ही लैंडमास था। धीरे धीरे कॉन्टिनेंट्स ने ड्रिफ्ट करना स्टार्ट किया और आज पोजीशन देखिए उनकी कहाँ पे है। तो ऐसे ही जब इंडियन जो इंडो ऑस्ट्रल प्लेट है, इंडियन के साथ इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है, हम उसको कंबाइन करके इंडो ऑस्ट्रल प्लेट बोलते हैं। जब वो इंडो ऑस्ट्रल प्लेट आपकी यूरेशियन प्लेट के नीचे चलती चली जाएगी और बहुत टाइम हो जाएगा, बिलियन ऑफ ईयर्स हो जाएंगे, तब क्या होगा, ये ऑस्ट्रेलिया हमारा किसके पास आ जाएगा, एशिया के पास आ जाएगा, इस यूरेशियन प्लेट के पास आ जाएगा। तो क्या पता ये फिर से सारे लैंडमास एक हो जाए, ठीक है। जो पेंजिया जब हमारा था तो पेंजिया में हमारे सारे लैंडमासेस एक थे, जो जहां से हमारा कॉन्टिनेंट ड्रिफ्ट स्टार्ट हुआ था। उससे पहले हो सकता, उससे पहले क्या था, उससे पहले सारे कॉन्टिनेंट्स अलग-अलग हों, या फिर जैसे पेंजिया हमारा साउथ में, ऐसे ही एक लैंडमास आपका नॉर्थ में भी हो सकता था, नॉर्थ पोल के पास भी हो सकता था। फिर वो ड्रिफ्ट हुए होंगे, अलग-अलग हुए होंगे, देन फिर कॉन्टिनेंट्स ड्रिफ्ट किए होंगे, एक दूसरे की तरफ मूव किए होंगे, फिर वो साउथ में जाके एक इकट्ठा लैंडमास बन गया जिसको हमने पेंजिया। तो हमने सारी स्टोरी कहां से पढ़ी है, पेंजिया से। तो ऐसे प्लेट टेक्टोनिक्स आपकी मूव करती रहती है और ये थे इसके सिग्निफिकेंस। अब हम बात करते हैं इंडियन की, इंडिया की जो प्लेट है उसके मूवमेंट की। देखिए कैसे कैसे 170 मिलियन ईयर्स की अगो की बात करेंगे तो आपको पता है साउथ अमेरिका, अमेरिका और अफ्रीका ये एक ही लैंड मास था, मैंने आपको दिखाया था पेंजिया वाला। इंडिया, ऑस्ट्रेलिया एंड अंटार्कटिका की प्लेट आपकी यहां थी। ये बीच में जो पिंक वाला दिख रहा है ये आपका मेडागास्कर था। हुआ क्या, अब यहां से क्या होना है, इनको इंडिया की प्लेट को सेपरेट होना है। फिर देखिए ये जो साउथ अफ्रीका और अमेरिका ये आपका ये सेपरेट हो गए, मेडागास्कर आपका बीच में रह गया और इंडो ऑस्ट्रेलिया अलग अलग हो गए हैं थोड़े से। फिर 135 मिलियन ईयर्स बाद क्या हुआ, अंटार्कटिका अलग हो गया, ऑस्ट्रेलिया अलग हो गया, कॉन्टिनेंट ड्रिफ्ट कर गए, मेडागास्कर अभी भी इंडिया के साथ अटैच है और ये आपका साउथ अमेरिका एंड अफ्रीका बिल्कुल अलग हो गए। 100 मिलियन ईयर्स अगो मेडागास्कर क्या होता है, मेडागास्कर भी डिटैच हो जाता है। किससे डिटैच होगा अब ये मेडागास्कर आपका, तो मेडागास्कर आपका इंडिया की प्लेट के साथ है, ये देखिए यहाँ पे अभी भी इंडिया की प्लेट के साथ है और इंडिया की प्लेट की जो मूवमेंट है वो नॉर्थ साइड में है। तो 88 मिलियन ईयर अगो क्या हुआ, ये जो इंडिया की प्लेट थी इससे मेडागास्कर डिटैच हो गया और इंडिया की प्लेट अपना जो, अ, नॉर्थवर्ड मूवमेंट था उसको इंडिया की प्लेट ने कंटिन्यू रखा। फिर 60 मिलियन ईयर्स पे अगर हम आगे देखते हैं तो मेडागास्कर आपका यहीं रह गया अफ्रीका के नीचे, इंडिया की प्लेट अभी भी नॉर्थवर्ड मूव करती हुई जा रही है। और ये 55 टू 60 मिलियन ईयर्स अगो जब ये प्लेट आपकी ऐसे मूव कर रही थी 55 टू 60 मिलियन ईयर्स अगो, यहाँ पे रीयूनियन हॉटस्पॉट मैंने आपको लास्ट टाइम पढ़ाया था और बताया था कैसे रीयूनियन हॉटस्पॉट से आपके लावा फिजर्स के थ्रू बाहर आया और वो स्प्रेड हो गए इंडिया की प्लेट पे। किस पे, इंडियन प्लेट पे स्प्रेड हो गए और उन्होंने स्प्रेड होकर डेक्कन प्लेटू बनाया जो कि आपका बेसॉल्टिक लावा का है। एक और इजीली समझ लेते हैं इस फिगर से। देखिए यहाँ पे 71 मिलियन ईयर्स अगो तो ये ऐसा चलता रहा, इंडिया की प्लेट ऐसी मूव करती रही और इंडिया आज टुडे कैसा है, ऐसा है। इंडिया की प्लेट जो है वो यूरेशियन प्लेट के नीचे सबसाइड कर रही है, सबडक्ट हो रही है और यहाँ पे आपके उसकी वजह से हिमालयाज फॉर्म हो रहे हैं। और जो यहाँ पे आपका 33 सी था वो तैतीस सी क्या हुआ, ऐसा एक थ्योरी है, बोलते हैं जो तैतीस सी यहाँ पे था, ठीक है, जब वो यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट के बीच में तैतीस सी आपका आ गया, तो तैतीस सी के जो भी सेडिमेंट्स थे, ये तैतीस सी के, देखिए तैतीस सी है, यहाँ पे रिवर्स बहुत सारा कुछ इरोड करके लाती होंगी, तो तैतीस सी आपका सैंडविच हो गया, पैक हो गया बीच में किसके, यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट के बीच में। और जब इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट की तरफ और मूव करी तो ये तैतीस सी क्या होता जा रहा है, आपका स्क्वीज होता जा रहा है। इस स्क्वीज होने की वजह से तैतीस सी के जो भी सेडिमेंट्स थे वो आपके फोल्ड हो गए और राइज कर गए in the form of Himalayas. तभी आपको हिमालयाज में सेडिमेंट्री रॉक्स भी मिलते हैं। वो ये तैतीस सी के सेडिमेंट्स थे जो आपके हिमालयाज में क्या हो गए, एक माउंटेन, फोल्ड माउंटेन बन गए तैतीस सी के सेडिमेंट्स। फ्रेंड्स अगर आप प्रेजेंट लोकेशन देखेंगे इंडियन प्लेट की, ये आपका आ, ये देखिए बाउंड्री है यहाँ पे आपके किसकी, इंडियन प्लेट की और यूरेशियन प्लेट की। यहाँ पे आपके हिमालयाज है, मैं आपको बता चुका हूं। ये आपकी इंडियन प्लेट है, ठीक है, ये आपकी ऑस्ट्रेलियन प्लेट है, कभी कभी साथ में इसको इंडो ऑस्ट्रल प्लेट भी बोल दिया जाता है। ये Arabian plate, this is Somali plate, यहाँ पे आपका सोमाली है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका बोलते हैं इसे आप, ठीक है। फिर ये आपकी सुंडा प्लेट है, ये आपकी बर्मा प्लेट है, माइनर प्लेट है सोमाली, अरेबियन, सुंडा, बर्मा, ये सारी की सारी माइनर प्लेट्स हैं। तो ऐसे इस ये क्या हुआ है, ऐसे आपका इंडियन की इंडिया की प्लेट की मूवमेंट हुई है। और जो तैतीस सी आपका इंडिया के ऊपर आ रहा था वो आपका इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट के बीच में सैंडविच हो गया है। और जब वहां पे जगह नहीं बची, जब इंडियन प्लेट बहुत ज्यादा फोर्स किया तैतीस सी को, तो जो तैतीस सी के सेडिमेंट्स थे वो आपके हिमालयाज की फॉर्म में, यानी कि फोल्ड माउंटेन की फॉर्म में राइज कर गए हैं। इसी वजह से आपके हिमालयाज को सेडिमेंट्री रॉक्स की माउंटेन्स भी कहा जाता है और फॉसल्स भी वहां देखने के लिए मिलते हैं, क्योंकि वहां पे जो सेडिमेंट्स थे आपके तैतीस सी के वो आपके राइज किए हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारे पास आपकी सारी continental rift, convection current, paleomagnetism, geomagnetism, Indian plate की movement, plate tectonic, sea floor spreading आपका सब खत्म हुआ है। अगर हमारा आपको ये लेक्चर अच्छा लगा है तो प्लीज कमेंट करके बताइए इस लेक्चर में कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा है। अच्छे से पढ़ते रहिए, मैं आपको आ, कोशिश कर रहा हूँ कि मैप के थ्रू आपको बहुत सारी चीजें समझ आए, आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो। एंड प्लीज आप कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको ये हमारा लेक्चर कैसा लगा है। आप मुझे कमेंट करके बताइए आपको सारी चीज़ें समझ आई हैं। और जो भी क्वेश्चंस, एक दो क्वेश्चंस दिए हैं मैंने अभी तक लिखने के लिए, वो प्लीज़ आप लिखिए, मुझे टेलीग्राम पे सेंड करिए, एवेल्युएट करके आपको फीडबैक दूंगा। और आपकी यहाँ से जीएस की प्रिपरेशन भी साथ साथ हो जाएगी, क्वेश्चन आंसर राइटिंग भी प्रैक्टिस होती रहेगी, प्रीलिम्स के क्वेश्चंस जो पास्ट ईयर के हैं वो भी हम साथ साथ में करा रहे हैं। और हर लेक्चर के एंड में मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मुझे आप बताइए आपको ये लेक्चर कैसा लगा है, समझ आया है नहीं आया, या फिर कोई कमी है तो वो भी मुझे कमेंट में मेंशन करके बताइए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए tata, bye bye, take care.